नमश्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल पर मैं आपका दोस्त फिर हाजुरू को स्वास्ते समंदी जानकारी को लेकर आज हम बात करेंगे आडू खाने से होने वाले फाइदों के बारे में और क्यों कहा जाता है आडू को स्वारग कफल ये इसके फाइ से मिल जाता है मुख्य रूप से इस फल की पैदावार चीन में मानी जाती है लेकिन समय के साथ अब यह फल पूरी दुनिया में उगाया और खाया जाता है आडू हलके लाल गुलाबी और पिले रंग के मिश्रन वाला रेशेदार फल है जो खाने में थोड़ा से सक्त और म की जाती है और डू में कार्पोहइड़ेर्स परोटीन फाइबर और यो कई परकार चीज से अब कर problems आ दोस्त्त की कि लेडेर खाया के बादने यह जानती है आखों को बनाए हल्दी आडू खाने से couldn't a roof रखने में मअज़द करता है क्योंकि इसमें बीटा कियर पाया जो शेरीर में जाकर विटामिन ddoo हो जाता है वीटामिन ए आखो को स्वस्थ रखने के लिए बहुत जुरूर क्तन है यह आखो की राटीना को हेल्दी बनाएग नाएग रखने के लिए आड़ू जरूर खाएं किडिनी के लिए फायदेमंद आड़ू के सेवन से किडिनी स्वस्त्र रहती है क्योंकि इसमें ज्यादा मात्रा में पोटैश्यम होता है जो किडिनी के लिए लावकरी माना जाता है यह आपकी जिरूरिनीरी ब्लैडर के लिए क्लोजिंग अजन्ट के रूप में काम करता है जिससे आपका ब्लैडर साफ रहता है और आपके उमतर से समंदित कोई बिमारी नहीं होती आड़ू खाने से और किड सुद्दे में होने लिए पत्छरी के समास्या को भी दूर करने मजद करता है विटामिन-C का खजाना है आड़ू में विटामिन-C परचूर मात्राइं पहए जाता है एक बढ़े आकार के आड़ू में आपके शृह के लिए दयाने की जरूरी विटामिन-C का 19% हिश्ता अ मिलती है मोटापे को भी कम करता है आड़ु में बहुत ही कम कलोरी पाय जाती है आड़ु में लगबग 80% तक पानी और फाइबर होते हैं जिसकी वज़ा आडू में फाइबर ज्यादा मात्रहें पाया जाता है, इसलिए बद हजमी दूर करने के लिए आडू को खाना चाहिए, आडू के सेवन से बद हजमी और खटी डिकार से शुटकारा पाया जा सकता है सुबह की समय नाश्ते में आडू खाने से आप दिन भर एनरजेटिक महसूस करते हैं, इसलिए आडू का सेवन करने से आपका तकान महसूस नहीं होती पेट के लिए फाइदे मंद है आडू, जैसा कि आपको पता है कि फाइबर से बरपूर फल पाचन तंतर के लिए काफी फाइदे मंद माने जाते हैं फाइबर से बरपूर होने के कारण आडू पेट के लिए बहुत लाबकारी फल माना गया है या पेट और लीवर से जहरीले पदार्तों को बाहर निकालने मदद करता है आड़ो को खान से कबज दूर होती है या अपच को भी दूर करता है आड़ो के फलों के रस से बनाए गए टिंक्चर में पेट दूर करने मदद मिलती है इसका रस बच्चों में होने वाले जोंडिंग रोग में लाब बंचाता है इसके ताज़ा पत्यों के रस के प्रयोग से पेट के किड़े मर जाते है आड़ो में अंटी ओक्सिदेंट पाए जाते हैं जो आपके दिमाग के लिए बहुत ज़्यादा लाब कारी है इस चमतकारी फल को रोजाना खाने से ब्रेन ट्यूमर जैसी खतरनक बिमारी के खतर से बचा जा सकता है आड़ो के पेड की छाल का इस्तेमाल जखमों को साफ करने और उसे भरने के लिए किया जाता है अगर हलका सकट गया हो और खून निकल रहा हो तो इसके ताजे पत्यों का लेप बनागर लगाने से खून निकलना बंद हो जाता है एंटी ओक्सिदेंट का भंडार है आड़ो आड़ो के छिलके में पॉली फेंडॉल्स पाई जाती हैं जिसकी वज़ा से इसका रंग लाल और पीला होता है पॉली फेंडॉल्स से एक शक्ति चाली अंटी ओक्सिदेंट है जो आपके शिरीर को हाने कारक फ्री रेडिकल से बचाता है इसलिए आड़ो को हमेशा चलके समयती खाना चाहिए कोच अधेन इस बात के पुष्टि करते हैं कि आड़ो में पाई जाना वाले अंटी ओक्सिदेंट कीमाथ्रोपी के दुरौन श्रीर में होने वाले साइड इफेक्ट से बचने में कैंसर के रोगी की मदद करते हैं आड़ो में विटामिन सी और अंटी ओक्सिदेंट प्रचूर मात्रा में पाई जाते हैं जिसकी बुझे सिया स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदमाना जाता है आड़ो को खाने से स्किन हमेशा जवान नजराती है क्योंकि इसमें पाई जाने वाले अंटी ओक्सिदेंट आपको जल्दी बुझापन नहीं आने देते हैं और आप लंबे समय तक जवान दिखाई देते हैं आड़ो से बने फेस पैक को लगाने से चेहरा कॉमल और चमकदार बनता है आड़ो को आप चाहे खाए या इसका फेस पैक लगाएं यह तवजा के लिए बहुत ही फाइदमान दफला है जैसा कि पहले भी उपर बताया हमने कि यह विटामिन A और बीटा कैरोटेन का उच्टन स्त्रोथ है इसके सेवन से नेतर विकार दूर होते हैं और स्किन चमकदार बनती है विटामिन A फेफ़डे और मुगी कैंसर से बचने में भी आपकी मदद करता है आड़ो में अंटी ओक्सिदेंट पाई जाते हैं जो आपको कैंसर से बचाय रखने मदद करते हैं इसमें फेनोलिक कंपाउंड पाई जाते हैं जो ब्रस्ट कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकते हैं आड़ो में मजूद अंटी ओक्सिदेंट कीमो थ्रैपी से शिरिक को होने वाल नुकसान से भी बचने मददगार करते हैं आड़ो का से बालो का गिरना और जढ़ना भी कम हो जाता है इसलिए जिन लोग के बाल जढ़ रहे हैं उन्हें रोजाना एक आड़ो जुरूर कहना चाहिए ये बालो को मजबूत बनाता है दिल के लिए बहुत फाइदेमंद है आड़ू आड़ू में potassium होता है जो heart rate और blood pressure को control में रखता है आड़ू दिल के लिए बहुत फाइदेमंद फल है इसके सेहन से cardiovascular system सही रहता है और आपको दिल से सम्मझेद कई सारे बिमारी होने खत्रा कभी कम हो जाता है इसमें vitamin K होता है जो blood clotting को रोकने से मदद करता है इसमें lycopene और lutein जैसे compound पाई जाते हैं जो दिल को healthy बनाते है आड़ू को खाने से दात और हड़िया मजबूत बनती है इसमें calcium काफी मात्रा में होता है जो हड़ियों और दांतों को मजबूत बनाका उन्हें बिमारियों से बचाता है आड़ू में iron काफी अच्छे मात्रा में पाए जाता है यह anemia यानि खून की कमी को खतम करता है और श्रीर में red blood cells की मात्रा को बढ़ाता है इसलिए अगर श्रीर में खून की कमी से जोज रहे हैं उस ऐसे विक्तियों को आड़ू का सेमन जरूर करना चाहिए आड़ू सूखी खांसी, हाई blood pressure, kidney stone, dama और कबज इन रोगं बहुत लावकारी है यह मुत्र वर्दक भी है जिससे यह गठिया के मरीजों के लिए बहुत फाइदे मन्द है यह पचनी में आसान है और श्रीर को स्वस्त बनाए रखने में सक्षम है इसलिए सभी लोगं को आड़ू खाने की सला दी जाती है तो दोस्तों यह थी आज की आड़ू के बारे में जानकारी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल दो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए फिर मिलते एक लिए वीडियो में नए जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद